नमस्कार, न्यूज प्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की कुछ खास खबरों की ओर।
भरतपुर के जिला आरबीएम अस्पताल में चिकित्सकों की लापरवाही के मामले आए दिन सुनने को मिलते हैं। बुधवार को एक और लापरवाही का बड़ा मामला सामने आया है, जिसमें जिला आरबीएम अस्पताल के सर्जिकल वार्ड में एक युवती को तीन दिन भर्ती रहने के बावजूद ईएनटी चिकित्सकों की परामर्श की सेवाएं मिले बिना ही डिस्चार्ज होकर घर जाना पड़ा। बताया जा रहा है कि युवती को सर, नाक व कान में गंभीर चोट लगने पर इलाज के लिए जिला आरबीएम अस्पताल के सर्जिकल वार्ड में 19 दिसंबर को रात्रि साढ़े नौ बजे भर्ती कराया गया था। सर्जिकल वार्ड में तैनात सर्जन चिकित्सक द्वारा युवती के नाक कान में चोट लगने की स्थिति में ईएनटी चिकित्सक का मरीज को परामर्श के लिए ईएनटी चिकित्सक को कॉल लिख दिया, जिस पर वार्ड के नर्सिंग कर्मचारियों के द्वारा ईएनटी चिकित्सक को कई बार कॉल भिजवाई गई, लेकिन ईएनटी चिकित्सक युवती को देखने के लिए वार्ड में नहीं पहुंचे। ईएनटी चिकित्सक डॉक्टर रोहित चौहान के परामर्श नहीं मिलने पर दूसरी बार भी कॉल भिजवाई गई, लेकिन दूसरी बार भी चिकित्सक युवती को देखने के लिए नहीं पहुंचे, जिसके बाद बुधवार को युवती को अस्पताल से डिस्चार्ज दे दिया गया। जब इस मामले की जानकारी पीएमओ डॉक्टर जिज्ञासा साहनी को हुई तो उनके द्वारा इस मामले में सर्जिकल वार्ड के स्टाफ और चिकित्सक से जानकारी ली गई है। पीएमओ डॉक्टर जिज्ञासा साहनी का कहना है कि अगर इस प्रकार की लापरवाही हुई है तो वह गंभीर बात है, इसकी जांच कर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।